तो और भाई लोग और उसकी बहन लोग, क्या हाल चाल है यार, स्वागत है तुम लोगों का Azaad gaming में। अब सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला सवाल ये है भाई साहब कि मतलब कि तुम इतनी अच्छी लाइव स्ट्रीम करते कैसे हो। मतलब सीरियसली पक चुका था मैं, इतने ज़्यादा सवाल पूछे जाते हैं हर लाइव स्ट्रीम में, कोई ना कोई तो पूछता ही पूछता है, वीडियो बनाओ तो उसमें भी पूछ लेते हैं भाई साहब, इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, हर जगह ये मैसेज तो आता ही आता है कि भाई तुम लाइव स्ट्रीम करते कैसे हो। और सबको पता है कि मेरे पास सिर्फ एक फ़ोन है, मतलब ना कोई पीसी है, ना कोई लैपटॉप है, ना कोई आईपैड है, मतलब सिर्फ एक फ़ोन से इतनी अच्छी लाइव स्ट्रीम कैसे कर लेते हो। तो भाई साहब उसी का जवाब देने के लिए वादे के मुताबिक मैं ये वाला वीडियो लेके आया हूँ। तो भाई साहब स्ट्रीम करने के लिए, फ़ोन से स्ट्रीम करने के लिए बहुत सारे एप्लीकेशंस आपको मिल जाएंगे, जैसे डी यू रिकॉर्डर हो गया, streamlabs हो गया, omlet arcade हो गया, प्रिज्म हो गया। तो बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशंस हैं जिससे आप फ़ोन से आसानी से स्ट्रीम कर सकते हो। लेकिन स्ट्रीम करने में क्या होगा कि आपका वीडियो क्वालिटी तो अच्छा रहेगा, वीडियो क्वालिटी में बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, वीडियो क्वालिटी तो अच्छा रहेगा, लेकिन जब आप साउंड क्वालिटी की बात करोगे तो साउंड क्वालिटी धीरे धीरे गंदी होते जाती है। मतलब धीरे धीरे इन the sense क्या बोलते हैं कि गंदी ही होते जाती है। यदि आप खुले कमरे में हो, अकेले भी हो, शांत है पूरा माहौल, फिर भी कुछ ना कुछ मतलब अलग तरीके की आवाज़ें सुनाई देगी आपको स्ट्रीम में। यदि आप देखोगे तो खर्र खुर्र ऐसा कर कुर जैसा आवाज़ आता है स्ट्रीम में, तो वही आवाज़ ना आए इसके लिए मैं यूट्यूब से डायरेक्ट एप्लीकेशन से लाइव करता हूँ। तो इससे क्या होता है कि मेरा बेटर साउंड क्वालिटी, देखो थोड़ा कम साउंड आता है लेकिन बहुत अच्छा साउंड क्वालिटी आता है कि ऐसा एनोइंग नहीं लगता है सुनने में, जो मैं बोलता हूँ वो क्लियर सुनाई देता है। तो मैं अभी आप लोगों को बताऊँगा कि किस तरीके से मैं यूट्यूब से लाइव स्ट्रीम करता हूँ और आप भी किस तरीके से कर सकते हो। तो सबसे पहले खोलना पड़ेगा हमें यूट्यूब, तो हम यूट्यूब सबसे पहले तो खोल लेते हैं। उसके बाद यूट्यूब खोलने के बाद आपको इस तरीके का कुछ दिखेगा। तो यूट्यूब पे ऊपर में देखोगे तो आप प्लस का आइकन दिख रहा हो आपको, वीडियो के साइन पे प्लस का ऑप्शन है। इस प्लस के ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे तो दो ऑप्शन खुल जाता है, एक वीडियो एक लाइव। मेरे में पोस्ट भी आ रहा है, मेरा हज़ार सब्सक्राइबर से प्लस हो जाने के बाद पोस्ट का ऑप्शन भी खुल जाता है। तो ये चीज़ें हम बाद में और भी बताएंगे। तो हमको क्लिक करना है लाइव के ऊपर। तो हम लाइव के ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे तो लाइव के ऊपर क्लिक किए तो इस तरीके का कुछ पोर्शन खुल जाएगा। यहाँ पे कैमरे से आप लाइव कर सकते हो कि अपनी फ़ोटो को दिखा के आप जो भी बोलोगे वो सारे पूरा स्क्रीन पे आपका फोटो जाएगा। आप जो भी मतलब वीडियो लाइव कर सकते हो, जिस तरीके से इंस्टाग्राम पे लोग लाइव करते हैं वैसे यहाँ से आप लाइव कर सकते हो। लेकिन आपको यहीं पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा ऊपर में एक फ़ोन का, उस पर एरो का निशान दिख रहा होगा, उसी एरो पे आपको क्लिक करना है। तो हम जैसे उसके ऊपर क्लिक करते हैं तो भाई साहब कुछ अलग ही पोर्शन खुल जाता है इसमें। अब आप इसमें स्ट्रीम कर सकते हो, जैसे वहाँ पे आप लाइव कर सकते थे, यहाँ पे आप स्ट्रीम कर सकते हो। तो मैं स्ट्रीम किस तरीके से करता हूँ वो मैं बताता हूँ। तो सबसे पहले हम टाइटल दे देते हैं, टाइटल हम कुछ भी दे देते हैं, जैसे Azaad is live और Pubg live, Pubg live, हाँ Pubg mobile live.
तो अभी आपको बताने के लिए हम बस कर रहे हैं। तो Pubg mobile live ये टाइटल दे दिए। अब इसको पब्लिक करना है या अनलिस्टेड करना है, ये ऑप्शन पूछता है। तो अभी मैं अनलिस्टेड करूंगा, पब्लिक करोगे तो म-, मैं सारा नोटिफिकेशन चला जाएगा आप लोगों के पास, तो मैं अनलिस्टेड कर देता हूं ताकि किसी के पास भी नोटिफिकेशन नहीं जाए, मैं लाइव करूं तो। तो मैं अभी अनलिस्टेड कर देता हूं। अभी गेम टाइटल पूछ रहा है, तो गेम टाइटल मैं कौन सा गेम खेलने वाला हूँ, तो मैं खेलता हूँ Pubg मोबाइल। आ, देखो यहाँ पे Pubg मोबाइल, आप कुछ भी कोई भी गेम सर्च करोगे, जैसे फ्री फायर बहुत लोग खेलते हैं तो free fire, Garena free fire आ गया। यहाँ पे आप यदि Pubg मोबाइल लाइट खेलते हो, Pubg मोबाइल लाइट भी आ गया, कॉल ऑफ ड्यूटी आ गई। तो यहाँ पे आप कोई भी फो-, जो भी गेम खेलते हो आप वो गेम आप डाल सकते हो, वहाँ पे नाम लिख सकते हो। तो यहाँ पे मैं Pubg मोबाइल पे क्लिक कर देता हूँ। ये हो गया कि हाँ मैं Pubg मोबाइल खेलने वाला हूँ। अब not selected जो है यहाँ पे ऑप्शन, इस not selected पे क्लिक करेंगे। अब चौथा ऑप्शन है not selected, तो not selected पे जैसे क्लिक करेंगे तो अपने को क्लिक करना no it's not made for kids, इस पे ज़रूर। यदि आप मेड फॉर किड्स करोगे तो आप लोग बच्चों के लिए तो नहीं करते हो ना स्ट्रीम की, हाँ मैं बच्चों के लिए कुछ ना कुछ राइम वगैरह तो नहीं करते हो, तो इसी के लिए आपको करना है no it's not made for kids, इस पर क्लिक कर दिए। उसके बाद यहाँ पे सारा काम हो गया है। अब मोर ऑप्शन का आपको ऑप्शन दिख रहा होगा नीचे सबसे लास्ट में मोर ऑप्शंस, तो उस पर आपको क्लिक करना है। मोर ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको ऊपर में ऐड ए डिस्क्रिप्शन का ऑप्शन खुल जाता है। तो डिस्क्रिप्शन मुझे भरना है, तो डिस्क्रिप्शन पे मैं कॉपी कर लेता हूँ ताकि आपका भी टाइम वेस्ट ना हो, मेरा भी टाइम वेस्ट ना हो। तो मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ अपना डिस्क्रिप्शन, जैसे ये डिस्क्रिप्शन है सेम ही डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ। एडिट पे गए और यहाँ से मैं सारा पूरा का पूरा डिस्क्रिप्शन कॉपी कर लिया और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ वही डिस्क्रिप्शन सेम, मैं कुछ चेंज नहीं करता हूँ इसमें, पेस्ट कर दिया। तो ये हो गया हमारा डिस्क्रिप्शन। अब मैं नीचे जाऊँगा, डिस्क्रिप्शन हो गया। अब नीचे जाते हैं तो एडवांस सेटिंग है, एक एडवांस सेटिंग पे हम क्लिक करेंगे। एडवांस सेटिंग पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ से मुझे पूछता है एक इनेबल मोनेटाइजेशन। यदि आपका चैनल मोनेटाइज है तो आप अपना मोनेटाइजेशन ऑन कर सकते हैं, यदि आपका चैनल मोनेटाइज नहीं है तो आपको ये ऑप्शन नहीं मिलेगा। तो मैं ऑन कर लेता हूँ। अब ऑन करने से कोई मतलब तो नहीं है, मैं क्या बोलता हूँ, मैं अनलिस्टेड कर रहा हूँ तो कोई तो देखेगा नहीं, तो इससे अच्छा मैं ऑफ ही रखता हूँ इसको। तो इससे इसको ऑफ रखे या ऑन रखे ये आप पे डिपेंड करता है। जब मैं पब्लिक करूँगा तब मैं इसको ऑन कर लूँगा। तो मैं फिर बैक जाता हूँ और यहाँ पे नेक्स्ट का बटन है, इस नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर देता हूँ। तो नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करते हुए कुछ इस तरीके का पोर्शन अब खुल गया है मेरे पास। तो कुछ इस तरीके का पोर्शन में हम देखेंगे तो यहाँ पे Azaad जो मेरा वो चैनल का आर्ट है वो वाला खुल जाता है। लेकिन यहाँ पे एक एडिट का ऑप्शन है, इस एडिट के ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे। इस एडिट के ऑप्शन पे आप रीटेक थंबनेल कर सकते हो, मतलब आप अपना फोटो खींच के भी कर सकते हो, या फिर अपलोड थंबनेल पे हम क्लिक करेंगे। अपलोड थंबनेल पे क्लिक किए तो हमने जो थंबनेल बनाया है, तो आज का ही थंबनेल मैं दिखा देता हूँ आपको डाल के। तो मैंने ये वाला थंबनेल बनाया था, इसको ऐसे करके खींच के छोटा कर लेंगे और यहाँ पे ये थंबनेल सेट हो गया। यहाँ पे ऊपर में सेव का ऑप्शन है, सेव कर लिए तो ये हो गया हमारा सेव।
अभी आपको स्ट्रीम शुरू होने से पहले भी यदि आपको instagram पे शेयर करना है, फेसबुक पे शेयर करना है, आपको स्टेटस लगाना है, जिस तरीके से मैं लगाता हूँ कि हाँ लोगों को पता चल जाए कि मैं लाइव आ गया हूँ, तो यहाँ पे ऊपर में आपको राइट साइड में ऊपर में एक शेयर का बटन दिख रहा होगा। इस शेयर के बटन पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दिख जाता है कॉपी लिंक। फेसबुक पे शेयर कर सकते हो, टेलीग्राम पे ट्वीट कर सकते हो, व्हाट्सएप पे शेयर कर सकते हो, जिसको भी शेयर करना होगा आप कर सकते हो यही चीज़ें। तो मैं कॉपी कर सकता हूँ और कॉपी करके उस लिंक को कहीं पे भी पेस्ट कर सकता हूँ। ये इसके बारे इसके आगे आपको बताने की ज़रूरत तो है नहीं, आप लोग तो शेयर कर रहे हैं, मैं मास्टर हूँ भाई साहब। मतलब कतई instagram खोल लो और भाई साहब please subscribe your channel, please subscribe my channel, please इतने तो उसके लिए तो आगे की बातें तो हम बता ही नहीं सकते, आपको तो पता ही होगा शेयर कैसे करते हैं। और उसके बाद हम नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देंगे भाई साहब। तो यहाँ पे जितने भी गॉट it या फिर अलाउ का ऑप्शन आएगा तो उस अलाउ को कर देंगे। अब यहाँ पे बोल रहा है screen screen recording therefore YouTube temporary unable to record. ये मेरा इसलिए हो रहा है क्योंकि मैंने रिकॉर्ड भी साथ में चालू किया, तो मैं ओके पे क्लिक कर दूंगा, बाकी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। जब हम स्ट्रीम ऑन करेंगे तब वो चीज़ बंद करनी पड़ेगी मुझे। तो देखो यहाँ पे कैमरे का हो रहा है, यहाँ पे मैं अपनी फ़ोटो नहीं दिखा सकता तो तीन हज़ार के बाद दिखा दूंगा। ये कैमरा है, ये कैमरा है, तो ये कैमरे को ऑफ कर देंगे हम, क्योंकि आप जब खेलोगे Pubg वगैरह जो भी खेलते हो तब आप बहुत सारे वो चीज़ें देखने को मिलेगी, आपका हिलेगा हाथ तो आप ठीक ठीक ढंग से कैमरा भी नहीं बना सकते हो। कैमरा को देखोगे तो ठीक ढंग से आप कैमरा नहीं पकड़ सकते हो, तो इसीलिए हम कैमरा ऑफ ही कर देते हैं। तो कैमरा को ये लेफ्ट साइड में सबसे ऊपर वाला बटन है कैमरे का, तो उसको मैं ऑफ कर दिया। अब इतना बड़ा कैमरा होगा, मतलब इतना बड़ा ये आएगा आपके लाइव में तो अच्छा नहीं लगेगा, तो उसको हम सेटिंग में जाएंगे, ऊपर में सेटिंग का भी ऑप्शन है, उस सेटिंग पे जाके हम इसको जितना चाहे उतना छोटा उतना बड़ा कर सकते हैं। तो हम सबसे छोटा कर लेंगे, तो भाई साहब ये इतना छोटा सा आपका लोगो भी दिखेगा इसके ऊपर जब आप स्ट्रीम करोगे तो। और यहाँ पे गो लाइव पे क्लिक करेंगे तो हम सीधा लाइव पे पहुँच जाएंगे, वो भी मैं आपको करके दिखाऊंगा। और उसी के बगल में, जैसे ये कैमरा का बंद किया हमने, उसी के बगल में माइक का ऑप्शन है, तो माइक के ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे तो माइक बंद हो जाएगा, मतलब आपका इंटरनल साउंड भी जाना बंद हो जाएगा, आप जो बोलोगे वो भी बंद हो जाएगा। तो उसको चालू रखना ताकि आप दोनों चीज़ें बोल सको। और उसी के बगल में है चैट का ऑप्शन, यदि कोई भी बंदा आपके चैट करता है यूट्यूब पर, कॉमेंट करता है, वो सारा चैट आपको इसी स्क्रीन के ऊपर दिखता रहेगा। वो मैं आगे दिखा दूंगा किस तरीके से लाइव करता हूं, वो मैं एक वीडियो कट करके आपके लिए डाल दूंगा लास्ट में। तो ये देखो, ये लाइव का ऑप्शन, ये चैट का ऑप्शन। यदि आप इस चैट को बंद कर देते हो तो यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर वो चैट नहीं दिखाई देगा। मैं बंद करके रखता हूँ, जब मेरा फ़ोन टूट गया था आप लोगों को पता था, तो मैं चैट यहीं पे पढ़ता था स्क्रीन के ऊपर ही। तो उसको ऑन करोगे तो यहाँ पे चैट आने लगेगा, यदि इसको ऑफ कर दोगे तो चैट नहीं आएगा। तो यही अब इतना चीज़ हो गया। अब गो लाइव पे क्लिक करेंगे तो सीधा हम लाइव चले जाएंगे। अब हम छोटा सा क्लिप डाल देता हूँ, वो आप देख लेना कि किस तरीके से लाइव होता है। उसके बाद तो आप लोगों को सारा कुछ पता ही है, वो कैप्चर करने लगता है आपका फ़ोन में जितनी भी चीज़ें चलती है। आप यहाँ से Pubg ऑन कर लो और आराम से Pubg ऑन करने के बाद गो लाइव पे क्लिक कर दो। और भाई साहब आपका रिकॉर्ड अच्छे तरीके से, सीरियसली बोलता हूँ, अच्छे स्ट्रीम जो होता है ना एक आपका, आप यदि चेक करना है तो मेरे स्ट्रीम पे रोज़ मैं लाइव करता हूँ साढ़े आठ बजे रात को, तो आके देख सकते हो मेरा किस तरीके का स्ट्रीम होता है। और बहुत सार बहुत अच्छा स्ट्रीम होता है कि आप इतना होगा कि बोर नहीं होगी पब्लिक आपकी। और मैंने इतने सारे सब्सक्राइबर बनाए हैं इसी स्ट्रीम को कर करके, तो आप भी कर सकते हो, ज़रूर कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। तो आशा करता हूं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी और आपकी क्यूरियोसिटी जो है ना, मन की क्यूरियोसिटी वो शांत हुई होगी, भाई साहब किस तरीके से Azaad live करता है ये तो कम से कम पता चला। तो देखो भाई बहुत झिला हूँ, बहुत पका हूँ इस कमेंट को लेके, तो अब एक हंड्रेड लाइक्स बहुत बार एम कर लिए हमने और हमारा पूरा भी हो गया है आप लोगों की मदद से, आप लोगों की दया से, आप लोगों के सपोर्ट से। तो भाई साहब इस बार एम करते हैं हम वन फिफ्टी लाइक्स का, तो फटाफट भाई साहब लग जाओ लाइन में और वन फिफ्टी लाइक्स पूरे हो जाने चाहिए इस वीडियो में। तो भाई साहब किसी भी ना किसी तरीके से पूरे कर दो। और वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक मार दो, और नए हो इस चैनल पे तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और मुझसे मिलने के लिए मेरे लाइव पे ज़रूर आओ। जो लोग नए हो इस चैनल पे तो मेक श्योर लाइव पे ज़रूर आना, मैं रोज़ साढ़े आठ बजे लाइव आता हूँ रात में, तो भाई साहब पहुँच जाना एकदम लाइव कतई जहर टाइप से। और जो करना होगा करना, मचाते हैं उधर धूम, बहुत सारे गेम्स खेलेंगे हम। तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका ये वीडियो देखने के लिए। मैं मिलता हूं आपको अगली वीडियो के साथ या अगली लाइव के साथ, तब तक के लिए गुड बाय। लेकिन सब्सक्राइब करके जाना, और डिस्क्रिप्शन पे होगा इंस्टाग्राम का लिंक, जाके वहां फॉलो कर लो मुझे, मेरी सारी नोटिफिकेशन या फिर सारी नई अपडेट आपको वहां पे मिल जाएगी।